एक आठ साल के बच्चे की मा मर जाती है एक दिन उसके पापा ने पूछा कि बेटा तुझे अपनी नई मा और मरी हुई मा में क्या फर्क लगा तो वो लड़का बोला मेरी नई मा सची है और मरी हुई मा जूटी थी ये सुनके उस आदमी को जटका सा लगा और वो बोला क्यों बेटा ऐसा क्यों लगता है जिसने तुझे जन्म दिया वो जूटी और कल आई हुई मा सची क्यों लगती है लड़का बोला जब मैं मस्ती करता था तब मा कहती थी अगर तु इसी तरह मस्ती करेगा तो तुझे खाना नहीं दोंगी मैं फिर भी बहुत मस्ती करता हूँ और वो मुझे पूरे गाउं से ढून कर लाती अपने पास बैठा कर अपने हाथों से खाना खिलाती थी और ये नई मा कहती है अगर तु इसी तरह मस्ती करेगा तो तुझे खाना नहीं दोंगी और सच में उसने आज मुझे तीन दिन से खाना नहीं दिया दोस्तों मा तब भी रोती थी जब बेटा पेट में लात मारता था मा तब भी रोती थी जब बेटा गिर जाता था मा तब भी रोती थी जब बेटा भुखार या सर्दी में तडपता था मा तब भी रोती थी जब बेटा खाना नहीं खाता था और मा आज भी रोती है जब बेटा खाना नहीं देता इस मेसेज को इतना फॉरवर्ट करो कि मा कभी भूखी न सुए और उसकी आख से एक कत्रा सुनाए दोस्तों वो भी क्या दिन थे मम्मी की गोद और पापा के कंधे न पैसे की सोच न लाइफ के फंडे न कल की चिंता न फ्यूचर के सपने अब कल की है फिक्र और अधूर हैं सपने मुड कर देखा तो बहुत दूर हैं अपने मंजिलों को ढूंटे कहां खो गए हम आखिर इतने बड़े क्यों हो गए हम दिन भर काम के बाद पापा पूछते हैं कि कितना कम आया वाइफ पुछेगी कितना बचाया बेटा पूछेगा क्या लाए लेकिन माही पूछेगी बेटा कुछ खाया अगर आप फ्री हो तो इस मेसेज को इतना फैलाओ जितना आप अपनी माह से प्यार करते हो एक मेसेज मा के नाम love you mom love you love you love you mom thank you friends